देश में इस वक्त लोकसभा चुनाव के प्रथम चरण का मतदान चल रहा है। हमारे साथ बात करने के लिए धर्मगुरु आचार्य प्रमोद कृष्णम हैं, राजनीतिज्ञ भी हैं। जानेंगे उनसे इस वक्त देश का मूड क्या है। महाराज, लोकतंत्र के पर्व का सबसे बड़ा उत्सव चल रहा है और पहले चरण का मतदान चल रहा है। देश का इस वक्त क्या मूड है आपकी नज़र से?
देखिए, एक तो मैं अपील करना चाहूँगा कि जो लोग अपने वोट का इस्तेमाल अभी तक नहीं कर पाए उन्हें थोड़ा जल्दी करना चाहिए, क्योंकि भारत एक महान डेमोक्रेसी है, एक महान लोकतंत्र है और ये लोकतंत्र का सबसे बड़ा पर्व है। तो वोट जितना ज़्यादा से ज़्यादा पड़े उतना अच्छा।
महाराज, पूर्व कांग्रेसी कहूँ या निष्कासित कांग्रेसी कहूँ, आपका एक बड़ा रिश्ता रहा है कांग्रेस से और अचानक से एक फैसला लिया कांग्रेस ने आपके प्रति। उसके बाद से हमने देखा कि कई ऐसे प्रवक्ता, कई ऐसे लोग कांग्रेस को छोड़ के गए जो कहीं ना कहीं आपके नज़दीकी थे। तो कांग्रेस ने एक आरोप भी लगाया कि महाराज जो है भाजपा का टिकट कांग्रेसियों को दे रहे हैं।
देखिए, पहली बात तो ये है कि कल तक मैं कांग्रेस के साथ था, आज मैं देश के साथ हूँ और देश नरेंद्र मोदी के साथ है। कांग्रेस पार्टी को जो लोग छोड़ के जा रहे हैं वो किसी लालच में बाहर नहीं जा रहे हैं। उनकी रगों में तो बिल्कुल कांग्रेस का लहू दौड़ता है। चाहे वो जो लोग गए हैं, जितिन प्रसाद, आरपीएन सिंह, ज्योतिरादित्य सिंधिया, अशोक तंवर, सुष्मिता देव, गौरव बल्लभ, रोहन गुप्ता, विभाकर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री के पोते हैं विभाकर शास्त्री, है ना, ये सब छोड़ छोड़ के गए। अमेठी में वहाँ के राजा डॉक्टर संजय सिंह, ये सब लोग बहुत ऐसे लोग थे जो गांधी परिवार और कांग्रेस के बहुत ही स्तंभ के रूप में जाने जाते थे। ये सब लोग छोड़ के चले गए। अशोक चौहान, है ना, तो ये किसी लालच में नहीं गए, ये इसलिए गए हैं कि कांग्रेस पार्टी महात्मा गांधी के रास्ते से भटक के मोहम्मद अली जिन्ना के रास्ते पर आ गई। जो कांग्रेस रामराज्य की कल्पना करती थी, जो कांग्रेस सत्य सनातन धर्म को के सिद्धांतों और सूत्रों को अपनाती थी, जो कांग्रेस विश्व बंधुत्व की बात करती थी, जो कांग्रेस वसुधैव कुटुंबकम के उद्घोष को अपनाती थी, जो कांग्रेस वंदे मातरम का नारा लगाती थी, जो कांग्रेस भारत माता की जय बोलती थी, जिस कांग्रेस की सभा की शुरुआत महात्मा गांधी की हमेशा होती थी, रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम, वो कांग्रेस राम से विमुख हो गई, सीताराम से विमुख हो गई, अयोध्या से विमुख हो गई, धर्म से विमुख हो गई, सनातन से विमुख हो गई। वो कांग्रेस, जो कांग्रेस भारत में राम राज्य लाने का सपना देखती थी, वो कांग्रेस राम के नाम से नफरत करने लगी। इसलिए जो सच्चा राष्ट्रभक्त होगा, जो सनातन का ध्वजवाहक होगा, जो सनातनी होगा, वो अब इस कांग्रेस में नहीं रह सकता।
महाराज, आपने अमेठी की बात की, और राहुल गांधी ने वायनाड से अपना नॉमिनेशन तो कर दिया, लेकिन उन्होंने जैसे संकेत दिए हैं, हो सकता है अमेठी से भी वो चुनाव लड़ें, तो क्या परिणाम रहेगा, क्योंकि अमेठी से एक बार वो चुनाव हार चुके हैं।
मुझे नहीं लगता कि राहुल जी अब अमेठी से चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि मैं ऐसा देखता हूं कि वो अमेठी से चुनाव लड़ने की सोच तो सकते हैं, सोच भी रहे होंगे, लेकिन वो चुनाव अमेठी से नहीं लड़ेंगे। वो अमेठी से चुनाव इसलिए नहीं लड़ेंगे कि वो स्मृति ईरानी से डरते हैं,
राहुल गांधी स्मृति ईरानी से डरते हैं।
पक्का डरते हैं।
अच्छा महाराज, राहुल गांधी की बात तो एक तरफ रही, प्रियंका गांधी की टीम में आप रहे हैं, उनकी टीम का हिस्सा रहे हैं, आपने उनको चलना सिखाया उनकी टीम को। प्रियंका गांधी कहाँ से चुनाव लड़ सकती हैं, क्योंकि उनकी माता जी ने तो रायबरेली छोड़ दिया, रायबरेली खाली है और उम्मीद लगाई जा रही है कि प्रियंका गांधी रायबरेली से चुनाव लड़ सकती हैं। क्या लगता है प्रियंका गांधी रायबरेली से चुनाव लड़ सकती हैं और जीत सकती हैं या नहीं?
देखिए, प्रियंका गांधी जी कांग्रेस में सबसे ज़्यादा लोकप्रिय नेता है, लेकिन प्रियंका गांधी के साथ अन्याय हो रहा है। प्रियंका गांधी जी का ना सदुपयोग हुआ है कांग्रेस में और उनको सम्मान भी नहीं मिला है। मुझे लगता है कि प्रियंका गांधी जी को चुनाव नहीं लड़ाया जाएगा, क्योंकि राहुल गांधी जी का कैंप नहीं चाहता कि प्रियंका गांधी चुनाव लड़े।
मतलब भाई बहन के बीच कोई डिस्प्यूट है क्या ऐसा?
अब ये तो भाई और बहन बता सकते हैं। राहुल जी और प्रियंका जी में बहुत प्रेम है। जहाँ तक मैं प्रियंका गांधी जी को जानता हूँ, वो राहुल गांधी जी से बहुत प्रेम करती हैं। निसंदेह एक बहन को भाई से प्रेम होता भी है और करना चाहिए, लेकिन प्रियंका गांधी को राजनीतिक शक्ति देना नहीं चाहता राहुल गांधी का कैंप। राहुल गांधी के कैंप में ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि प्रियंका गांधी राजनीति से बाहर चली जाएं, प्रियंका गांधी राजनीति में फेल हो जाएं, प्रियंका गांधी घर बैठ करके रोटियां बनाएं।
महाराज, एक बड़ा आरोप कांग्रेस के ऊपर लगता रहा है पिछले कुछ दिनों से, राहुल गांधी के विचारों को देख करके, उनकी बातों को सुन के लगता रहा है कि कहीं ना कहीं राहुल गांधी लेफ्ट की जो राजनीति है उससे प्रभावित तो नहीं हो गए?
देखिए, लेफ्ट की जो राजनीति है उसको कभी देश ने स्वीकार नहीं किया। लेफ्ट की राजनीति को देश नकार चुका है। ये दुर्भाग्य है कांग्रेस का कि कांग्रेस जो है वामपंथ के रास्ते पे चलती है, कांग्रेस माओवाद के रास्ते पे चलती है, कांग्रेस भारत के टुकड़े करने वालों के साथ खड़ी है, कांग्रेस उनके साथ खड़ी है जो सनातन को मिटाना चाहते हैं। और ये रामराज्य की पुनर्स्थापना का दौर है, ये नरेंद्र मोदी का दौर है, ये भारत की एकता और अखंडता का दौर है, ये भारत को विश्वगुरु बनाने का दौर है, ये भारत के उस उद्घोष को जन जन तक पहुंचाने का दौर है जो कभी मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम से लेकर भगवान कृष्ण और बुद्ध नानक कबीर की धरती है। ये गुरु गोविंद सिंह जी महाराज की धरती है, छत्रपति शिवाजी और महाराणा प्रताप की धरती है। तो जो भारत का गौरव खो चुका था, नरेंद्र मोदी जी ने उस गौरव की पुनर्स्थापना की है। तो इसलिए मुझे लगता है कि 2024 के चुनाव में तीसरी बार नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं।
भाजपा का जैसा नारा है कि 400 पार, लगता है 400 पार है?
देश की जनता चाहेगी तो 500 पार भी हो जाएंगे।
चलिए, हमारे साथ बात करने के लिए आचार्य प्रमोद कृष्णम थे, जिन्होंने बेबाकी से अपनी तमाम राय रखी। बात की जाए राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को लेकर के जिन्होंने एक सवाल उठाया है, उसको लेकर के देश इस बात पर ज़रूर सोचेगा।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।